उत्रप्रदेश की संभल में जिस तरीके से बवाल हुआ उपद्रब हुआ उसको लेकर पोलिस ने कारवाई की और F.I.R. भी दर्च की लेकिन कई सवाल खड़े हो रहे हैं पोलिस की कारवाई पर वहां पर हुई उपद्रब पर आखिर किस तरीके से ये पूरी हिंसा हुई और किस तरीके से उसमें किस की जवाब दही बनती है हमारे साथ उत्रप्रदेश सरकार के मंतरी कपिल देव गरवाई जी मौझूद है कपिल देव जी ये जो घटना हुई उपद्रब हुआ उसमें कई सवाल खड़े कर दी है विपच लगातार कह रहा है कि सरकार दोशी है पुलिस पर लगातार सवाल खड़ी करी आ रहे हैं कि पुलिस अपनी बंदूग से गोली चला रही है क्या कहेंगे इस पूरी सिंसा पर दंगा हुए इस पर दोश हुए जंगा हुआ क्यों जगळा क्यों लूह का महल खराब क्यों लिए कि मैण उनको मैधन से काम नहीं करूने दोड़े में जब वहाँ पर नियाले के आदिश पर वहाँ जाच होती है प्रशाशी के दिगार जाते हैं पुली जाती है एड़ोकेट जाते हैं वहाँ की एक कमेटी जाती है जाच करने के लिए तो उनको जाचना करने दे करके हला काट करके शोर मचा करके अल्लाव अकबर के नारी लगा करके उपद्रों करके पुलिस पर पत्रा होता है गोली वारी होती है उनको दुड़ाए जाता है माकानों की चछतों पर पहले सी पत्र इखटा थे इसका माला जोजना बतर तरीके से आपको डिस्टप करने की जोजना थी यह साइची हुई है तो दिम्मेदार वे लोग है जो इसकी जाच होनी जीए जी लोगों ने पत्राव किया है उनकी वीडियो बनी है वीडियो की जाच मेना उनका नाम आएगा उनके पोस्टर लगेंगे ऐसे सब लोगों को बर आदर यह मुख्यमंदी योगी आहितना जी उनका इस बस करना है कि प्रदेश के अंदर किशी को वी-पिर मद भी ध scratches को द्वस्ट करने का आदेयार किशको नहीं सब को समानूप से जाने ख Yog परदेश कि विवस्ता .. एपने हाथ में लेगा यह दिकार किशी कonter नहीं दिया जाएगा लेकिन प्लिस पर आःब है कि पूलिस ने गोली चलाई कहीं ना कहीं उसने ही शुरुआत की कई ऐसे वीडियो दिखाए गए बख्च के द्वारा जिसमें पॉलिस क्या लग रहा आपको कि पॉलिस की गलती है यहां पर चुकि पॉलिस के जवान कह रहे हैं कि हम यहां पर गोली खाने नहीं आए तो ठीक है रहे अगर उपर भी गोली चलाएंगे पत्थर वर्साएंगे एक जूट होगा जानों की सिंगे हम लोग हमला कर देंगे तो क्या पुलिस हाथ मांने खड़े देगी आज तो रक्षा हैं पुलिस कुछ भी नहीं करेगी लेकि पुलिस की गोली से कोई व्यक्ति नहीं मरा है उसकी जांच भी हो रही है दूद का दूद पाने का भानी हो जाएगा उपद्ध्यों नों जो आपस में गोली चलाई है पुलिस पर हमला क्या है मुझको लगता उसकी गोली से वे लोग बने हो पर मने कोई भी हो मैं उनके लिए समयना वेक्त करता हूँ वो जिसमी परिवार की होंगे जिस में 2022 के अंदर जो बिल लाए थे विधेग लाए थे जिसमें इस पर सुप से कहा गया कि सरकाई संपत्ती हो या नीची संपत्ती हो अगर कोई उसको जराने में नुकसान पहुंचा दोशी माना जाएगा तो उसकी रिकवरी उसी की विक्तिक पापर्टी को सेल करके की जाए हैं कि वो डेलिगेशन वहां मिलने जाएगा संभल में जो पुलिस है उसके पास दो तरीके के पिस्टॉल रहती है एक एलीगल और एक लीगल रहती है और जब ऐसी हिंसा होती है तो पुलिस उस इलीगल पिस्टल से गोली जाए मुझको पताया कि शाद माता पश्टा पां किया जो दो पकार की पिस्टल रखते हैं को एक नाम उनके पास बताईए कि पांच वर्षों में उन्होंने किसी ऐसे प्लिस करवाई की हो जो विदान सभा के अधश से कि दो प्लिस करमी एक पिस्टल लाइसेंसी रखते हैं और एक नो लाइसेंसी लगते हैं आज किया आज़ूंसे उनसे प्लिस कर रहा हो उनिसे नहीं कर रहा हूं बहुत वरिष्ट आ मुझसे हो उनमें तिपणी तो पयादय नहीं कर摸फ पर मैं उसे नहीं पर शुरूं हाँ वह ऐसे दस बूर पचार लोग जिने उन्होंने जयल वह जा हो चारवश की हो उनिके बास तो यह चीजें गयर समयतार हैं उनके मुझे वाते शुबा नहीं देती अख्री शादो जी बहुत इसकाम करने के लिए कम से कम माता पशाजी इस पकार की टिपनी ना करें सब उनका समान करते हैं बहुत वरिष्टें वो और उनके दोरा इस पकार की पुलिस पर बोलना बहु जो विबाद सामने निकल कर आ रहा क्या ऐसा है जिसकी वज़े से पूरा दंगा आगे बढ़ा यह आपको लगता है कि इस प्रकार से वंदे मातन का विरोध करने का कम किया लोगसभा के अंदर विरोध करने का कम किया वो विरोध करते लगातार हैं एक वर्ग विशेश के करने का काम करते हैं और आज भी उनके पोते भी पढ़े लेके होने के मावजूद जिस पकार से करवाई कर रहे हैं यह बहुत ही गोरापती जनक भी है और देश और प्रदेश के लिए यहां की विवस्था के लिए ठीक नहीं है और मुझकों लगता कि वो दुशी बाई ज जो कौन गॉर्डेनेशन है वो है हाँ हो सकता है जाच को को विशे आएगा तो भी जाच में आजाएगा विशे हो नहीं है तुर्क पठान की बात पर जहूँ गोंगा के अभी मुस्लिम को तुर्क हो पठान हो साइयद हो अन्नेग वादित्याति भर्क की लोग हो तो वे स पोती नहीं है मुसल्मान समाजवादी पार्टी की और समाजवादी पार्टी या खिलेश जादोजी या उसे पूर के नेता रहे हो उन्होंने मुसल्मानों के लिए कुछ नहीं किया शिक्षा के लिए बारिकाओं के लिए सकाई नौकरी के लिए हमेशा बहिमाना होता रह एक विश्येस वर्के के लोगों को नोकलियां देते रहे, मुसलमानों को नोकलियां करने देने कभी आगे नहीं है, उन्होंने पूरे परदेश के अंदर, एक भी मुसलिम जीद फ़हला नहीं किया, आइल तक उनहीं तो उन्हे थाओ, मुख्य मंती के रूप में शियोग या इतिनात वे लगाता मुस्लिम को संदक्षन भी दे रहें उनकी पूजा और इबातत पतिति का भी संदक्षन कर रहें और कुंदर की इस वात का उधार ने के कुंदर की रिंदर भरतपूर वोट मुस्लिम समाज की वोटों ने भारतें जबनारस और मतुरा और संभल का मानना यह कि इतनी जलदबाजी में सरकार क्यों है सर्वग को लेकर सका जल्दबारी में कहा है कोट का आदेश है कोट की आदेश का पारण करना है कोट टाइम आउन प्रोगाम देती है कि जो आरोब लगा रहे थे उन समीधान मतल नहीं सच्चा ही है कि समाजवादी पार्टी ही समीधान का पारण नहीं कर रही है और समीधान को अस्त वेस्त करना चाहती है अखरी सवाल है क्या उन उब्द्रवियों पर जो दंगई थे उसमें उन पर बुल्डोजर चलेगा यूगी सरकार का पूरी हिंसा में उब्द्रवी हैं उनके खिलाफ सक्त कारवाई होगी और अगर पुलिस पर कोई भी अटाक करता है तो पुलिस चुप नहीं रहेगी उसक का जवाब देगी लखनो से कामरा परसन गौरब गुपता के साथ आशी श्रवासतो आज तक